हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने youtube चैनल पे। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं लाइव Form 10E file करना। अगर आपका सैलरी का एरियर आया हुआ है करंट ईयर में और आपको टैक्स की जो लायबिलिटी आ रही है वो काफ़ी ज़्यादा आ रही है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए और अपने टैक्स की लायबिलिटी को सेक्शन 89 की रिलीफ लेते हुए कम कर लीजिए। फॉर्म मैं लाइव फाइल करूंगा, आप पहले वीडियो देख सकते हैं, फिर उसके बाद भी फाइल कर सकते हैं, या आप चाहें तो मेरे साथ साथ भी आप फाइल कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपको ई फाइलिंग पर क्लिक करना है इनकम टैक्स फॉर्म पे, फाइल इनकम टैक्स फॉर्म्स, यहाँ पे आपको जाना है और बिल्कुल भी कंफ्यूजिंग नहीं होना है। इसमें यहाँ पर काफ़ी सारे फॉर्म आपको दिखाई देंगे, तो आपको रेस्पेक्टिव जो हमें फॉर्म फाइल करना है वो फाइल करना है Form 10E। तो Form 10E आपको मिल जाएगा। Form 10E आप जो है सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो है Form 10E को फाइल करेंगे। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आपको Form 10E front पे मिल जाएगा। पहले पेज पर नहीं होगा, इसमें यहाँ पर दो तीन अलग अलग पेज दिए गए हैं, अलग अलग फॉर्म का अलग अलग प्रीव्यू होता है। तो आपको जो यूज करना है वो Form 10E form, form file करना है। हम किस तरह से उसको फाइल करेंगे, तो सबसे पहले आपको अपनी बेसिक डिटेल्स यहाँ पर एंटर कर लेनी है। सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली आएंगी, बस आपको ईयर सेलेक्ट करना कर लेना है। फिर इसके बाद जो है फाइल करेंगे। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सेक्शन 89 की रिलीफ लेने के लिए आपके पास पहले से डाटा अवेलेबल होना चाहिए। अगर आपके पास सारा डाटा अवेलेबल है करंट फाइनेंशियल ईयर से रिलेटेड और जिस भी फाइनेंशियल ईयर का आपका एरियर आया उससे रिलेटेड, बस दो सालों की यहाँ पर डिटेल्स आपको रिक्वायर्ड है। अगर प्रीवियस में आपके दो तीन सालों का एरियर एक साथ आया तो उन सभी ईयर्स के लिए आपको अपने डाटा को एक बार चेक करना होगा और उनकी डिटेल्स आपको यहाँ पर एंटर करनी है। तो मैंने एग्जाम्पल के लिए अब यहाँ पर हम वन ईयर को कंसिडर करते हुए चलते हैं और आप भी मेरे साथ साथ आप इसको पहले वीडियो को आप देख सकते हैं या फिर साथ के साथ ही फाइल भी कर सकते हैं। बिल्कुल सिंपल, क्या करना है हमें एरियर के लिए ये फाइल करना है। तो हम इसमें एरियर सेलेक्ट कर लेंगे, कंटिन्यू करेंगे। अगर सारी डिटेल्स आपके पास हैं तो आप पाँच मिनट के अंदर फॉर्म फाइल कर सकते हैं। वीडियो की लेंथ हो सकता है थोड़ा बड़ा हो जाए, तो आप इसमें ये कंफ्यूज मत होइए कि वीडियो थोड़ा बड़ा है और मैंने बोला कि पाँच मिनट के अंदर भर सकते हैं। अगर आपके पास रियल में सारा डाटा अवेलेबल है तो पाँच मिनट से ज़्यादा का फॉर्म ये नहीं है और आप इसको खुद से ही फाइल करें, ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है, फिर इसके बाद जो है डाटा को सेव करते जाना है and to and he. Data save रहेगा आपका, तो उससे क्या होगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर इसके बाद जो है यहाँ पर arrear salary, इसके लिए आपको यहाँ पर कुछ कॉलम जो है वो फीड करने होंगे। कॉलम नंबर वन टू थ्री फोर फाइव, कुछ कॉलम्स ऐसे हैं जो ऑटो फील्ड आएंगे, वो मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले हमें कॉलम वन जो यहाँ पर दिया गया है पॉइंट नंबर वन के अंदर, इसमें फिगर एंटर करनी है। और नेक्स्ट स्टेप में हमें जो है, ध्यान से सुनिएगा, नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, ये जो पॉइंट नंबर सिक्स दिया गया है इसके अंदर हमें डिटेल्स एंटर करनी है ऐड डिटेल्स पर जाकर। अब ऐड डिटेल्स पर जाकर यहाँ पर हमारे से पूछा जाएगा कि हमें यहाँ पर क्या डिटेल्स एंटर करनी है। तो आप ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर आपको अपने उस साल का, यहाँ पर प्रीवियस ईयर लिखा है तो कंफ्यूज मत होइए, मैं आपको बता देता हूँ, उस फाइनेंशियल ईयर का जिस साल के लिए आपको एरियर मिला है उसका डाटा यहाँ पर फीड करना है। सिंपल सी लैंग्वेज है, अगर 18-19 का मिला है तो 18-19 का, 19-20 का मिला है तो 19-20 का। तो आप ये कंफ्यूज मत होइएगा, जो itr होती है उस पर ऊपर असेसमेंट ईयर लिखा आता है। अगर आपके पास में कोई itr है तो फॉर एग्जांपल आपके पास 18-19 की एक itr है तो उस पर यहाँ वहां पर आपको 19-20 लिखा हुआ मिलेगा। तो 2018-19 जो 2018-19 है उसके लिए हम डाटा अगर हम फीड कर रहे हैं तो वही उसका प्रीवियस ईयर होगा। Previous year means financial year. तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं एग्जाम्पल के लिए लेता हूँ कि 18-19 का मेरा है, और यहाँ पर फिर मैं क्या कॉलम फीड करूंगा। सबसे पहला आता है total income of the relevant previous year. तो मुझे यहाँ पर टोटल इनकम फीड करनी है रेलिवेंट प्रीवियस ईयर की। उसके लिए क्या किया है, मैंने एक एक्सेल में एक टेबल बना लिया है, मैंने अपना डाटा एक एक्सेल में रख लिया है। आप चाहे तो डायरेक्ट फॉर्म में से देख के भी डाल सकते हैं, मैं आपको एक्सेल दिखा देता हूँ। एक्सेल में आपको किस तरह से डाटा बना लेना है, इस तरह से आपको डाटा बना लेना है। यह आपका करंट ईयर का डाटा है, जिसमें करंट ईयर को मैंने रखा है 2021 कि मैंने 2021 के लिए फॉर्म फाइल करने जा रहा हूँ। तो मैंने क्या किया है, 2021 के लिए मैं करंट, करंट इनकम ली है, उसमें मैंने डिडक्शन लिया है अपनी कि मेरी कितनी डिडक्शन है, जो एटीसी अदर सेक्शन में डिडक्शन मिलती है, तो मैं मान लेता हूँ यहाँ पर मेरी 1.5 लाख की डिडक्शन है और मेरी net taxable income 5 lakh rupees तक है। तो जो मेरा टैक्स पेबल आ रहा है वो मेरा जीरो आ रहा है। पर मुझे क्या हुआ, मुझे पिछले साल का एरियर मिला है 18-19 का, वो 2 लाख रुपए का मुझे एरियर मिला है। तो अगर मैं इसको टोटल में अपना यहाँ जोड़ के नेट टैक्सेबल इनकम निकालता हूँ तो मेरी 7 लाख रुपए इनकम हो जाती है, जिस पर मुझे टैक्स पेबल फाइनेंशियल ईयर 2021 के अकॉर्डिंग और ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाते हुए, ध्यान से सुनिएगा, नए टैक्स रिजाइम में आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी, तो आपकी जो कैलकुलेशन है वो डिफरेंट आएगी, आप कैलकुलेट ठीक से कीजिएगा। तो मैंने ये मान लिया है कि मैं ओल्ड टैक्स रिजाइम में ही रहता हूँ, जो प्रीवियस रेट्स थे, और मेरा जो टैक्स आ रहा है वो 54,600 आ रहा है। तो ये तो मेरी करंट ईयर की डिटेल्स है, ये मुझे बाद में फीड करनी है। पहले मुझे ओल्ड की फिगर की फीड करनी है, जो कि मैं 18-19 का यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है। अब आपको क्या करना है, 18-19 का जो आपके पास itr फॉर्म है उसको आपको लेना है और उससे पूरी डिटेल्स यहाँ पर ले लेनी है। ये आपने जब itr फाइल की होगी, 18-19 की आपने itr फाइल की होगी, तो उसमें आपने जो इनकम दिखाई है, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर मैंने एग्जांपल के लिए लिया है कि हमने 4 लाख रुपए यहाँ पर दिखाए थे और 1.5 लाख की मेरी उस साल में भी डिडक्शन थी। मैं एग्जाम्पल के हमने ले लिया कि हम 1.5 लाख रुपए हर साल जो है अपने पीपीएफ में जमा करा देते हैं। आपके पास जो डिडक्शन हो आप उतनी अमाउंट यहाँ पर लीजिएगा। नेट टैक्सेबल इनकम मेरी इतनी थी, जब मैंने फाइल की थी तो मेरा टैक्स वहां पर जीरो आ रहा था। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं उस साल में इस करंट ईयर का जो मेरा एरियर मिला है मुझे 2 लाख रुपए, अब मैं वो जोड़कर यहां पर चेक करूंगा कि अगर ये एरियर या सैलरी मेरी वहां पर मुझे मिली होती तो मुझे कितना टैक्स देना पड़ता। मुझे टैक्स देना पड़ता 10,400, जबकि अगर मुझे करंट ईयर में मिला है तो मुझे 54,600 देना पड़ रहा है, क्योंकि करंट टैक्स रिजाइम है और मेरे जो स्लैब है उससे ऊपर इनकम चली गई है 5 लाख से ज्यादा। तो अब मुझे जो 89 की रिलीफ मिलेगी, ध्यान से सुनिएगा, 89 की जो मुझे रिलीफ मिलेगी सेक्शन में वो कितनी मिलेगी, मैं चौवन हजार छह में से मैं माइनस कर दूंगा कौन से वाली फिगर, 10,400। तो मुझे इतनी रिलीफ मिलेगी और मुझे अब जो टैक्स पे करना है वो 10,400 पे करना है, मुझे फालतू का टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। अब उसके लिए मुझे पहले जो है फॉर्म भरना पड़ेगा, Form 10E। तो उसमें डिटेल्स क्या भरनी है, आपके पास ये गिनती से 10 डिटेल्स होंगी जो आपके पास होंगी। अब जल्दी से फॉर्म पे जाइए और फॉर्म फाइल कर लेते हैं, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि अगर पहले आपने डिटेल्स बना ली है। सबसे पहले हम यहाँ पर डाल लेते हैं कि मेरी जो करंट ईयर की इनकम है, मेरी करंट ईयर की जो इनकम है वो कितनी है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ टैक्सेबल इनकम मेरी यहाँ पर जो मैंने अपने एग्जाम्पल में लिया है वो छह लाख पचास हजार रुपए। सबसे पहले मैं इसको फीड कर लेता हूँ और इसमें ध्यान रखना है जो एरियर मिला है वो नहीं जोड़ना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट स्टेप में क्या आता है, मैंने पहले ही बता दिया था आपको ये टेबल हमें ऐड करनी है, पॉइंट नंबर 6 में टेबल ऐड करनी है 18-19 में। अब इसमें क्या ऐड करना है, जल्दी जल्दी से देख लेते हैं इसमें क्या ऐड करना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ऐड करना है वैल्यू। वैल्यू क्या ऐड करनी है, total income of the relevant previous year. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कंफ्यूजिंग करने, थोड़ा कंफ्यूजिंग दिया गया है। यहाँ पर क्या कह रहा है कि टोटल इनकम आपको डालनी है 18-19 की और इसमें आपको वो जो एरियर है वो इंक्लूड नहीं करना है। मेरे केस में क्या है मैं आपको दिखाता हूं। मेरे केस में ये जो है वो है 4 लाख रुपए, तो मुझे यहाँ पर जो है 4 लाख रुपए लिखना है। देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद आता है कि अब जो एरियर है वो जो एरियर का अमाउंट है जो आपको करंट ईयर में मिला है वो कितना मिला है, तो मुझे मिला है मान लिया 2 लाख रुपए मेरे एग्जाम्पल के हिसाब से, ठीक है। अब वो पूछता है कि आपके पास आपका जो टैक्स है जिस साल में आपने ये रिटर्न फाइल करी थी उस साल में आपका कितना टैक्स बन रहा था। यहाँ पर पूरा क्लियरली लिखा हुआ है, उस इनकम को जोड़ते हुए, उस इनकम को हटाते हुए, इस वाली इनकम पे जब मैंने डिक्लेयर किया था डिडक्शन लेने के बाद मेरा टैक्स बन रहा था 0, तो मैं यहाँ पर 0 लिख दूंगा। अगर हो सकता है कि आपके पास यहाँ पर जो है वैल्यू कुछ और आ रही हो या आपके पास पूरी 1.5 लाख के डिडक्शन ना हो, तो वो टैक्स आपको लिखना है एक्सक्लूड करते हुए। फिर यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो करंट ईयर का, ये इसके हिसाब से यहाँ पर इन्होंने टैक्स लिखवा दिया कि टैक्स 0 था, तो मैंने टैक्स 0 लिख दिया। अब ये कह रहा है कि अगर उस साल में आप ये वाला एरियर जोड़ते तो कितना आता, तो ये वाली फिगर मांग रहा है, तो यहाँ पर हमने ये फिगर लिख दी। तो यहाँ पर गिनती से 4 या 5 फिगर आपको ऐड करनी है, एक ऊपर की थी, दूसरी यहाँ पे, तीसरी यहाँ और फोर्थ यहाँ पे। तो उसके बाद क्या है कि ये वैल्यू जो आपको यहाँ पर ऐड कर देनी है, ठीक है। पूरी डिटेल्स यहाँ पर आपकी आ गई, ठीक। अब इसके बाद क्या है, अब इसके बाद ये डिटेल्स दोनों ऑटोमेटिकली आ गई। अब ये आपसे पूछ रहा है पॉइंट नंबर 4 में, मैं आपको समझा भी रहा हूं, tax on total income as per system calculation, कि सिस्टम कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग आपके ऊपर जो है वो टैक्स कितना बन रहा है। ये वाला फील्ड इसने यहाँ पर खुद से नहीं दिया है, पर अगर आप यहाँ पर पहले itr फाइल करके जाते हैं तो यह फील्ड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब ये कह रहा है कि आपका अगर आप करंट ईयर में इस करंट ईयर की इनकम में ये एरियर जोड़ देते हैं डिडक्शन विडक्शन लेने के बाद, तो आपका कितना टैक्स बन रहा है ये आप बता दीजिए इसको। तो हम, हम कह रहे हैं कि यहाँ पर हमारा चौवन हजार छह सौ रुपए का टैक्स बन रहा है, मैंने यहाँ पर लिख दिया 54,600, ठीक है।
अब पॉइंट नंबर नेक्स्ट जो पॉइंट है पॉइंट नंबर फाइव। अब पॉइंट नंबर फाइव में क्या कह रहा है कि अगर आपको एरियर नहीं मिला होता तब आपका कितना टैक्स बन रहा है। तो मेरे केस में कौन से वाली फिगर काम आने वाली है, ये वाली। मेरे केस में अगर मेरा करंट ईयर में मुझे एरियर नहीं मिला होता तो मेरा जीरो टैक्स बन रहा होता। हो सकता है आपके पास ये फिगर हो तो आप ध्यान से देखिएगा, उस फिगर को आप यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा। ये फिगर हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। मेरे केस में जीरो आ रही है कि मेरा कोई टैक्स नहीं बन रहा है। अब यहाँ पर क्या आ रहा है, ऑटोमेटिकली जो मैंने बताया था आपको रिलीफ मिलेगी मुझे चवालीस हजार दो सौ रुपए की, ऑटोमेटिकली रिलीफ दिखा रहा है। डाटा को सेव कर देना है। सेव करने के बाद वेरिफिकेशन करना है और वेरिफिकेशन करने के बाद सेव करते हुए इसको ई वीसी से वेरीफाई कर देना है। मैं डाटा को अब यहाँ पर सेव कर रहा हूँ, ये डाटा हो गया सेव। अब यहाँ पर प्रीव्यू भी आप देख सकते हैं, ये प्रीव्यू आ गया पूरा आपके Form 10E का कि आपको क्या क्या डिटेल्स आपने एंटर की हैं, किस तरह से आपने एंटर की है, टोटल टैक्सेबल इनकम उसमें से कितना मिला है, कितनी रिलीफ मिली है, वो सारी की सारी आई है। प्रोसीड टू वेरीफाई करना है, ओटीपी से सबमिट कर देना है। पूरे पांच मिनट का काम है। अगर आपने अपनी एक्सेल में इस तरह से डिटेल्स बनाई है, करंट ईयर का डाटा, करंट ईयर का data including of arrear, previous year का डाटा, प्रीवियस ईयर का डाटा इंक्लूडिंग एरियर, बस ये चीजें आपको रखनी है और Form 10E आपको इस तरह से भर देना है, सबमिट कर देना है। इसके बाद आप जब itr फाइल करेंगे तो उसमें आपको 89 के रिलीफ क्लेम कर लेनी है। तो कितना सिंपल प्रोसेस था। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, अगर एक बार में समझ नहीं आ रहा है तो दोबारा से रिपीट करके देखिए। हो सकता है एक बार में आपको समझना है या फिगर समझना है या चार्ट समझना है। ये चार्ट आप, आप बना लीजिएगा या आप मुझे ईमेल कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। आप इसमें अपनी फिगर रख लीजिएगा और अपने टैक्स कैलकुलेट करते हुए अपने फॉर्म को फाइल कर दीजिएगा। ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी को उसका बेनिफिट मिल सके। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह से अपडेट्स मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।